Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपके साथ Summer Hair Growth Hacks की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। होप गाइस आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइज़ गर्मियों में ना सबसे पहले जो सबसे पहला हैक है ना, गर्मियों में आपको अपने बालों में दही लगाना चाहिए। दही लगाने से ना एक तो हमारे बाल बहुत ज़्यादा स्मूथ सिल्की सॉफ्ट हो जाएंगे, हमारे बालों में Dandruff की प्रॉब्लम नहीं होगी, इचिंग की प्रॉब्लम नहीं होगी, हमारी स्कैल्प बिल्कुल भी ऑयली नहीं रहेगी। तो आप ना गर्मियों में दही ज़रूर लगाएं। जब भी आप हेयर वॉश कर रहे हैं ना, हेयर वॉश करने से पहले दस मिनट इसे लगा कर रख लें। दही एज अ कंडीशनर भी वर्क करती है, बहुत ही अच्छे फ़ायदे हैं दही के। अपनी आप देख सकते हैं कि किस तरह से मैं जशन के बालों में दही लगा रही हूँ। दही लगाने से Hair Fall की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, बाल आपके मजबूत बनते हैं, तो बालों में टेंगल्स भी ज़्यादा नहीं रहते हैं, बाल सॉफ्ट सिल्की स्मूथ बन जाते हैं। तो देख सकते हैं स्कैल्प पर अच्छी तरह से मैं दही लगा रही हूँ। दही लगाने से ना इचिंग की प्रॉब्लम अगर आपको है, ये प्रॉब्लम भी आपकी ख़त्म हो जाएगी, Dandruff आपका जड़ से ख़त्म हो जाएगा, बाल आपके बिल्कुल सिल्की स्मूथ हो जाएंगे, Hair Fall की प्रॉब्लम आपकी बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी। तो दही आप अच्छी तरह से पतला करके भी आप अपने बालों में दही लगा सकते हैं। गर्मियों में स्पेशली हमें दही ज़रूर लगाना चाहिए। सर, विंटर्स में तो दही लगाने से और ज़्यादा ठंड लगने लग जाती है, तो समर में आप हमेशा हेयर वॉश करने से पहले दही ज़रूर अपने बालों में लगाएं, आपको इसके बहुत ही अच्छे फ़ायदे देखने को मिलेंगे। तो गाइस सेकंड, जब आप हेयर वॉश कर लेते हैं ना तो फिफ्टी परसेंट आपके बाल ड्राई होते हैं और फिफ्टी परसेंट वेट होते हैं, तब आपको अपने बालों में सीरम का यूज़ ज़रूर करना चाहिए। आ, मैं यहाँ पर स्टिक्स के सीरम का यूज़ कर रही हूँ, काफ़ी अफोर्डेबल सीरम है। तो जशन के बालों में मैं इसे लगा रही हूँ। आप सबको पता है कि जशन के बालों की लेंथ काफ़ी ज़्यादा लंबी है, काफ़ी लंबे उसके बाल हैं और टेंगल्स भी उतने ज़्यादा ही उसके बालों में होते हैं। तो ऐसे में ना अगर आपके बालों की लेंथ भी बहुत ज़्यादा है और हेयर वॉश करने के बाद काफ़ी ज़्यादा टेंगल्स आपके बालों में आ जाते हैं, तो आप सीरम का यूज़ करिए। सीरम के यूज़ से एक तो हमारे बालों में एक शाइन आ जाती है, इसके अलावा ना टेंगल्स बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं, बाल बिल्कुल स्मूथ सिल्की सॉफ्ट हो जाते हैं। तो सीरम का यूज़ आपको ज़रूर करना है, गर्मियों में भी और सर्दियों में भी। तो गाइज़ नेक्स्ट ना, अगर आपके बाल लंबे नहीं हो रहे हैं, आपकी हेयर ग्रोथ नहीं हो रही है, तो आपको हर तीन महीनों में ना अपनी ट्रिमिंग, बालों की ट्रिमिंग ज़रूर करवानी चाहिए।
या ढाई महीने बाद या फिर तीन महीने बाद आपको ट्रिमिंग ज़रूर करवानी चाहिए। ट्रिमिंग करवाने से बालों की लेंथ काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाती है। अगर आपके बालों की लेंथ एक जगह रुक गई है, आपके बाल लंबे नहीं हो रहे हैं, तो आप थोड़ी सी ट्रिमिंग ज़रूर करवाइए। आफ्टर थ्री मंथ्स आपको ट्रिमिंग ज़रूर करवानी चाहिए। जशन के बालों में हम ट्रिमिंग नहीं करते हैं क्योंकि वो एक सिख बॉय है, बट आप हर तीन महीने में ट्रिमिंग ज़रूर कीजिए, इससे भी हेयर ग्रोथ प्रमोट होती है।
गाइज़ अगर आपकी स्कैल्प काफ़ी ज़्यादा ऑयली रहती है ना तो आप ये वाला हैक ज़रूर ट्राई कीजिए। जॉनसन्स बेबी पाउडर को आप स्कैल्प पर अच्छी तरह से लगाएं। आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा स्कैल्प पर लगाएं और फिंगर की हेल्प से ना पूरी स्कैल्प पर मसाज करें। आपकी स्कैल्प बिल्कुल ड्राई हो जाएगी, आपको अपनी स्कैल्प बिल्कुल भी ऑयली नहीं लगेगी। बहुत ही अच्छा ये ट्रिक है, इसे ज़रूर यूज़ करके देखना।
जॉनसन्स बेबी जो पाउडर है ना वो बिल्कुल माइल्ड होता है, कोई भी इसका नुकसान नहीं है, तो इसका आप यूज़ कर सकते हैं। आपकी स्कैल्प बिल्कुल भी ऑयली आपको फील नहीं होगी। इसी तरह से फिंगर से आपको मसाज करनी है। तो ये भी ट्रिक आप ज़रूर यूज़ करके देखिए, आपको अच्छे फ़ायदे लगेंगे इससे, आपकी ऑयली स्कैल्प बिल्कुल ड्राई हो जाएगी। तो गाइज़ आप ना जब भी टेंगल्स रिमूव करते हैं तो आपको मोटी वाली कॉम्ब का यूज़ करना चाहिए, क्योंकि इससे ना बाल काफ़ी ज़्यादा कम झड़ते हैं। अगर हम अपने बालों में दही लगा लेंगे, सीरम का यूज़ करेंगे तो वैसे भी बाल कम झड़ेंगे, Hair Fall की प्रॉब्लम आपकी कम हो जाएगी। और अगर आप इस तरह की कॉम्ब का यूज़ करेंगे फिर भी आप, आप आपके जो टेंगल्स हैं वो बहुत ईजिली रिमूव हो जाएंगे और आपको ये Hair Fall बिल्कुल भी नहीं होगा। तो आप देख सकते हैं कि जशन के बालों की लेंथ कितनी ज़्यादा अच्छी है। जब भी मैं उसके टेंगल्स रिमूव करती हूँ तो मैं मोटी वाली कॉम्ब का ही यूज़ करती हूँ।
तो गाइज़ अगर आपके बाल लंबे नहीं हो रहे हैं, आपके बालों की लेंथ इंक्रीज़ नहीं हो रही है, तो आप भी ये वाले हैक्स ज़रूर ट्राई करके देखें। अपने बालों में दही लगाएं, आप सीरम का यूज़ कीजिए, मोटी वाली कॉम का यूज़ कीजिए, ब्रेड बनाकर रखें, सरसों का ऑयल अपने बालों पर लगाएं। समर में भी हमें अपने बालों का पूरा ध्यान रखना चाहिए। जी हाँ, समर में हमें स्वेटिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है, जिस वजह से हम अपने बालों की अच्छी केयर नहीं कर पाते हैं, बट हमें अपने बालों की बहुत ज़्यादा केयर करनी चाहिए। तो गाइस जो लास्ट हैक है ना वो यही है कि हमें ब्रेड बनाकर रखनी चाहिए और रात को सोते टाइम ना आपको इस तरह से अपनी जो बाल है ना उसे लमका कर सोना चाहिए। अगर आपने ब्रेड किया तब भी आप उसे लमका कर रखें। तो गाइस वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मिलूंगी मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, Bye.